नमस्कार, आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बनाएँगे बहुत ही आसान और जल्दी बन जाने वाली idli. इसे हम rava और सब्जियों को मिलाकर बनाएँगे। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है और खाने में बहुत ही हेल्दी होते हैं। इन्हें आप वीक में एक बार ज़रूर बनाकर खाइए और सबको खिलाइए, सबको बहुत ही पसंद आएगी और हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये कैसे लगे।
rava की idli बनाने के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं दो कटोरी rava. rava हमने बिल्कुल महीन वाला लिया है। यहाँ पर हमने दो कटोरी rava लिया है। अब हम उसी कटोरी से वन एंड हाफ कटोरी दही लेंगे। दही हमारा घर का बना हुआ है। और अब हम उसी कटोरी से और हम उसी कटोरी से अब ले रहे हैं एक कटोरी पानी। इन सब सामग्री को हम अच्छे से मिला लेंगे और इसे लगभग 15 से 20 मिनट तक ढक कर रख देंगे, जिससे कि ये सेट हो जाए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जब तक ये सेट होता है तब तक हमने थोड़ी सी सब्जियों को चॉप किया है। यहाँ पर हमने एक प्याज चॉप कर ली है और प्याज को हमने बिल्कुल महीन चॉप किया है और एक शिमला मिर्च चॉप कर ली है और दो गाजर चॉप कर ली है और थोड़े से बीन्स चॉप किए हैं। इन सारी सब्जियों को हमने बिल्कुल महीन चॉप किया है। अगर आपको हरी मिर्च चाहिए तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारा बैटर सेट हो चुका है। इसमें हम ऐड कर रहे हैं वन फोर्थ टेबल स्पून सोडा। ये खाने वाला सोडा है। अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक ग्लास पानी। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और जो हमने सारी सब्जियों को चॉप करके रखा था उन सब्जियों को हम इस बैटर में ऐड कर देंगे। आप अपने अनुसार सब्जी ले सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं स्वाद के अनुसार नमक। इसके बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और देखिए हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी है और बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए जिससे कि हमारी idli बहुत ही अच्छी बनेगी। इसके बाद हम इसे रख देंगे और हमने अब एक छोटा सा पैन गरम कर लिया है। इसमें हमने रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। इसमें हम तड़का लगाएँगे। सबसे पहले हम इसमें ऐड कर रहे हैं राई। अब राई जब चटकने लगेगी तो हम इसमें ऐड करेंगे करी पत्ते और करी पत्ते और राई को हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे और इसे एक साइड में रख देंगे। अब हमने एक idli स्टैंड को गर्म किया है। इसमें हमने एक ग्लास पानी ऐड किया है। पानी जब उबलने लगेगा तब हम इसमें idli प्लेट्स को रखेंगे। जब तक पानी उबलेगा तब तक हम इसमें बैटर को डाल लेते हैं। बैटर के डालने के पहले हम प्लेट्स में रिफाइंड ऑयल लगा देंगे जिससे कि idli चिपके नहीं और आसानी से निकल जाए। अब हम इसमें बैटर को डाल देंगे। हमने यहाँ पर बैटर को थोड़ा कम ही डाला है जिससे कि जब idli फूले तो वो बाहर नहीं आए, आसानी से इस पर रह जाए। तो इसलिए हमें बैटर को थोड़ा कम ही डालना है।
और तब तक हमारे idli स्टैंड में भी पानी में भी उबाल आ चुका है। अब पानी में उबाल आने के बाद हम इस, हम इसमें प्लेट को रखेंगे। पहले हम नीचे वाली प्लेट को रखेंगे। हमने यहाँ पर नीचे वाली प्लेट को रख दिया है। इसके बाद हम दूसरी प्लेट को रखेंगे, लेकिन ध्यान रहे जब हम दूसरी प्लेट को रखें तो जो idli प्लेट के होल्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर नहीं आनी चाहिए। जो दूसरा ऊपर वाला हमारा प्लेट है, प्लेट की जो idli है वो नीचे वाले होल के ऊपर आना चाहिए, जिससे क्या होगा कि हमारी idli अच्छे से स्टीम होगी और पूरी idli बराबर स्टीम होगी। हमने यहाँ पर दूसरी प्लेट को भी रख दिया है। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देंगे और इसे लगभग 15 से 20 मिनट तक इसे स्टीम होने देंगे। इसे हमें बीच में नहीं खोलना है और गैस हमारी मीडियम फ्लेम पर होनी चाहिए। जब ये 15 से 20 मिनट हो जाएँगे तब हम इसको गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको खोल लेंगे। लगभग 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस फ्लेम को ऑफ कर देंगे और हमें idli को तुरंत नहीं निकालना है। देखिए अब हमने ढक्कन को हटा दिया है और हम अब इसे निकाल कर नीचे रख लेंगे प्लेट्स को। और हमें इस प्लेट से idli तुरंत नहीं निकालना है, लगभग एक या दो मिनट के बाद हम निकालेंगे, जिससे कि idli आसानी से निकल जाएगी। एक से दो मिनट बाद हमने idli को प्लेट में निकाल लिया है और देखिए हमारी idli कितनी अच्छी बनी है। हमने इसे nariyal chutney के साथ सर्व किया है, जिसकी recipe आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। और ये टमाटर की चटनी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है और ये खाने में बहुत हेल्दी है, क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी सब्जियों को ऐड किया है। सब्जी आप अपने मनपसंद अनुसार ऐड कर सकते हैं। आपको जो सब्ज़ी पसंद है आप उसे ऐड करिए, या आप बिना सब्जियों के भी इसे बना सकते हैं। वीक में आप एक बार ज़रूर बनाइए और इसे बनाना बिल्कुल ही आसान है, क्योंकि आप इसमें किसी भी बैटर को भिगोने की ज़रूरत नहीं है। आप 15 से 20 मिनट रवे को भिगोइए और आप idli बनाकर खाइए और सबको खिलाइए, ये सबको बहुत ही पसंद आएगी। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और कमेंट करते रहिए। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट recipe के साथ।